जै श्री राम आज की कहानी चांद को भगवान राम से क्या शिकायत थी? चांद को भगवान राम से यह शिकायत है कि तिपावली का तिवहार अमावस की रात में मनाया जाता है और क्यूंकि अमावस की रात में चान निकलता ही नहीं है इसलिए वह कभी भी दिपावली मना नहीं सकते यह एक मधूर कविता किसी ने भेजी है इसका सोर्स है इंटरनेट वाटसेप यह एक मधूर कविता है कि चान किस प्रकार खुद को राम के हर कारे से जोड़ लेते हैं और फिर राम से शिकायत करता है राम भी उसी की बात से सहमत होकर उसे वर्दान दे बैठते हैं आईए देखते हैं एक बहुत ही मधूर प्रसंग किसी ने शेयर किया बहुत अच्छा लगा सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर जब चान्द का धीर तूट गया वे रगुनंदन से रूठ गया बोला राट को आलोकित हम ही तने करा स्वैम शिव ने हमें अपने सिर पर धरा तुमने भी तो उप्योग किया है हमारा हमारी ही चान्दनी में सिया को निहारा सीता की रूप को हम ही ने संभारा चान्द के तुल्ले उनका मुखडा निखारा जिस वक्त चान्द में सीता की तुम चुपके चुपके रोते थे उस वक्त तुमारे संभ में बस हम ही जाकते होते थे संजीवनी लाओंगा लखन को बचाओंगा हनुमान ने तुम्हें करतो दिया आश्वस्त मगर अपनी चान्दनी बिखराकर माग मैंने ही किया था प्रशस्त्र तुमने हनुमान को गले से लगाया मगर हमारा कहीं नाम ना आया रावन की मित्यू से मैं भी प्रसन्न था तुम्हारी विजय से प्रफुलित मन था मैंने भी आकाश से था प्रिच्वी पर झांका गगन के सितारों को किरा करीने से टाका सभी ने तुम्हारा विजयो सब मनाया सारे नगर को दुलहन सा सजाया इस अफसर पर तुमने सभी को बुलाया बताओ फिर क्यों मुझे नहीं बुलाया क्यों मुझे नहीं शामिल किया क्यों तुमने अपना विजोस्तव अमावस की रात को मनाया अगर तुम अपनी उस्तव किसी और दिन मनाते आगे अधूरे ही सही हम शामिल हो जाते मुझे सताते हैं चिड़ाते हैं लोग आज भी दिवाली अमावस पे ही मनाते हैं लोग तो राम ने कहा क्यों व्यर्थ में घबराता है जो कुछ खोता है वही तो पाता है जा तुझे अब लोग न सताएंगे आज से सब तेरा मान ही बढ़ाएंगे जो मुझे राम कहते थे वही आज से राम चंदर कहब बुलाएंगे सियावर राम चंदर कीजे अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो डू लाइक, शेर, कमेंट और सब्सक्राइब तो आर यूटूब चैनल and hit the bell icon so that you get the notifications of all the videos we keep posting we have various videos and playlists in our section thank you so much love love, have a nice day Jai Shri Ram